नमस्क्रित आयमित्रों मैं टीम इस्टार क्लस्स से आसिस्तिवारी एक बार पुन आप सभी लोगों का हर्तिक स्वागत करता हूँ साथियों आज हम आपके सामने एक 12 सा चेप्टर है आपका उसका नाम है गण आज हम आपको गण के बारे में आपसे चर्चा करने के लिए उपस्तित हुए हैं चलिए आज हम गण के बारे में अध्यन करते हैं तो सरफ़तम देखते हैं हम गण की परिभाशा को अनीक धातू के समू को हम क्या कहते हैं गण कहते हैं अनेक धातूं के समू को हम गण कहते हैं अब आप कहेंगे कि यहाँ पर धातूं के समू धातू तो अकेला होता है नहीं धातू अकेला नहीं होता है यह गण के अंतरगत जो है धातूं का जो है गण के अंतरगत जो है धातू आते हैं चीक न, तो जैसे एक पिता होता है, पिता के पुत्र होते हैं, चीक न, तो पिता से पुत्र की उत्पत्ती होती है, तो ये जो गण सब्द है, ये पिता है, और धातु इसके क्या है, पुत्र है, चीक न, सामाने भासा में आपको बता रहे हैं, चीक न, तो चलिए देखते है आगे अभी हम इन सभी गण को और उनकी धातूओं को हम आप से चर्चा करेंगे तो देखते हैं आगे प्रतीक गण के नाम उसकी प्रतम धातू की आधार पर रखा गया अब यहां पर ये बात समझने की है आपको कि जो गण है वो गण के नाम जो की जो धातू जो प्रतम अस्थान पर आते हैं उसके नाम पर जो है उन धातू गणों का जो है नाम रखा गया है जैसे आपका इसे भौधिगण है ना भौधिगण हमने लिखा है ना तो भौधिगण का नाम उसकी प्रतम धातू भू यहां पर देखिए हमने लिखा है भू भूधन आदिगण यानि भौधिगण जब इसको हम एड करेंगे एक दूसरे साथ जोडेंगे तो यह हो जाएगा भौधिगण यहां पर देखिए हमने लिखा है चीक ना चलिए अब आगे देखते हैं आगे क्या है आगे लिखा हुआ है कि दस गणों में धातूं की संख्या उनीस सो सत्तर है उनीस सो सत्तर एक गणों की टोटल संख्या कितनी है तो दस है उन दस गणों में कुल आपके उनीस सो सत्तर जो है धातूए है क्लियर चलिए अब आगे देखते हैं सबसे बड़ा गण कौन सा है तो भौधिगण है यह आप नोट पॉइंट करते हुए चलिएगा यह सब इंपोर्टेंस इतनी धातूएं यह भी आप जानते रहेगा एक हजार पैंतिस धातूएं यानि 1035 धातूएं हैं भौधिगण के अंतरगत और भौधिगण सबसे बड़ा गण में गिना जाता है और इसके बाद छोटा गण कौन सा है तो तनादिगण है जिसमें आपकी मात्र दस क्लियर यह नोट पॉइंट कर लिजेगा इन सब को और आप से पता दें कि यहां से आपका एक प्रश्ण बना था इसके पहले परिक्षाओं में गण से पूछा नहीं जाता था प्रश्ण लेकिन आपका 2018 में यहां से एक बार प्रश्ण बना तिसलिए हमने सोचा कि यहां पर आपके प्रश्ण बने इसके पहले नहीं आता था 2018 11 Door 2018 में यहांसे ओक प्रश्ण दे दिया था इसलिए इस वीडियो को बनाने का मातु से आप इसके बारे में जाने और यहांसे एक बार प्रश्ण पूछत चुका है अब इम आपको बताएंगे कौन सा प्रश्ण बना था कैसे आप देखते हैं आगे आगे हैं आपका भौधी गण में आप देखते हैं कि किसमें कितनी कितनी धातुएं समाहित हैं तो अभी हमने भौधी गण के बारे मताया था एक हजार पैंथिस क्लियर तो भौधी गण में एक हजार पैंथिस धातुएं हैं और आप से हमने ये भी बताया था कि जितने भी गण है उनमें पहले गण के नाम से जो है उस धातु का नाम रखा गया यहां पे देखिए भौधी गण का नाम उसकी प्रथम धातु भू से रखा गया आप देखिए यहां पे भौधी गण का नाम हमने यहां से भू से लिया गया है यह पाणिनी उसे से आपका गण बना है, उस गण का नामकरण किया गया है, चलिए अब आगे देखते हैं, भौधिगण में 1035 धातुई हैं, यहां भू का मतलब होता है होना, तो यहां भौधिगण का मतलब क्या माना गया, तो होने से है, और भौधिगण के अंतरगत, भू धातु, गम थातु पट धातु पाधई नी धातु द्रिस धातु लब धातु अस्ता धातु तो यह धातुएं हैं और यह हजार फैंतिस धातुएं हैं और इतना आपको ज्यादा इसका लेना देना नहीं है जो बहुत ही महतुपूर्ण और चेर्चित यूपी टेट के स्लेवस में जो धात्वी हैं वो चीज हमने यहाँ पर इसको लिखा हुआ है चीक न चलिए अब आगे देखते हैं अब आपका दूसरा है अदाद इगण अदाद इगण में कुल कितने इगण हैं कितनी धात्वी हैं तो 72 है अब यहाँ पर अ सभी घणों को पहचाहना पड़ेगा है अब अब उसी इसाफ से आपका आगे है जो सत्याद इगण तो जो सत्याद में आपके कुल 24 हैं अगे to do मतलब होता है हमन करना या यानी सत्यादिगन का अर्थ हो गया हमन करना है अब जो मा कीजिए आदाद गण के बारे मता दें आपसे कि अदाद में आपका अधधातु दोधातु ब्रुधातु हनधातु और सीधातु तो ये अदाद गण के अंतर गदाएंगे इसमें कुल धातु हैं 72 तो सभी धातु को यहां पर लिखना संभव नहीं था तो जो भी कि आपके टेट की एक्जाम में जो धातु ये पूछी जाती हैं चाहिए वो परस्माय पत्की हो चाहिए आत्माय पत्की हो यहां पर वही धातु हमने यहां पर समाहित किया है और आगे देखते हैं जो त्याद गण में कुल 24 धातु हैं इसका मतलब होता हमन करना तो इसमे आती है जो धातू भी धातू और दाधातू और यह जो जो त्याद गण के अंतरगत जो दाधातू है यही जो है आपके टेट की एक्जाम में 2018 में पूछा गया है इसलिए ये वीडियो हम इसका बनाने का उद्देश यही था कि गण जो है आपका अपने आने वाले समय में य कौन सी धातू जो है किस गण के अंतरगत आती है तो यह जो तनी धातू हमने लिखा है इतना ही आप लिख लीजिएगा और इसको ध्यान में रखिएगा और यहां से पूछ सकता है तो एक नंबर आपका आराम से बन जाएगा चलिए अब आगे देखते हैं हम आगे है आप तरगत पचीज गणा आते हैं इसका होता है रोकना यानि रुद का मतलब होता है रोकना और रुद से बना है रुदादिगन रुद धातू है और यह आपका भूज धातू है क्लियर उसी साब से आगे है आपका रुदादिगन में कुल 35 धातू है इसका मतलब होता है रस न डिव से बना आपका दिवाधिगन, इपी दिव के अंत डिवाधिगन, दुख होना तुद सही बना है आपका तुदाधिगन । क्लियर तुद के अंतरगत आपका तुद है प्रक्ष है और लिख ये धात्वें तुदादिगन के अंतरगत आती हैं क्लियर आगे हैं आपका तनादिगन में तो कुल आपकी इसमें दस धात्वी हैं और यही धात्व आपकी सबसे चोटा गण माना गया है तनादिगन को अभ पहलांना और तन के माध्यम से तनाद का रूप दिया गया तनादीगंड क्लियर और तन की अंतरगत जो है आपका तन धातू और क्रिधातू आता है उसकी बात है आगए आपका क्ररेयादू गण में कुल Indक्सट धातW है ुसका मतलब होता है खरीदना यानि क्री मतलब क्या होता है क्रय करना तो क्रय मतलब आपका खरीदना होता है न तो यहां पर धातु के रूप में क्री है क्री का मतलब होता है खरीदना और क्री से बना आपका क्रयादिगण और इसके क्रयादिगण में आपका क्री धातु है और ग्य चुर से बना आपका चुरादीगण क्लियर हुआ न और चुर और चुर द्धातु और कत्धातु यह जो है चुरादीगण के अंतरक्त आता है क्लियर तो यह जो है समस्त धातुई हैं हमने आप से चर्चा की और आप इन नोट पॉइंट में इन तीनों फैक्ट को रिल लिख लेजिएगा सबसे छोटा गण तनाधिगण सबसे बड़ा गण भादिगण बादिगण में कुल 10-35 धातुई हैं और तनाधिगण में 10 धातुई हैं तो यह चीज आपको ध्यान में रखना पड़ेगा और साथ-साथ जो है यह धातूँगों को आप लिख लीजिएगा क्लियर और आपको हम इसको गाएन के माध्यम से बता दें ताकि आपकी दिमाग में इस चीज सेट हो जाए और आप भी गाएन के माध्यम से गाएन और इसको याद करने की कोशिस करें ब्वादी अदादी जो हो त्यादी रुधादी स्वादी दिवादी तुधादी तनादी क्रयादी चुरादी तो ये जो है आपके गड़ों गये तो सभी 10 गड़ों को हमने गाएन किया फिर से एक बाएन करते हम ब्वादी अदादी जुहू त्यादी रुदादी स्वादी दिवादी तुधादी तनादी क्रयादी चुरादी तो यह जो है के दस गणों को हमने यहां पर आपके समंख से गायन कया आप भी गायन करें और साथ साथ इन जो गण है इन गणों के जो जितने धात्युएं इनके इंदर गत आती हैं इसको भी आप नोट कर लिजीगा इसको लिख लिख लिजीगा और इसको याद कर लिजीगा स्वादिगन में कुल कितनी मां धातावें 35, दिवादिगन में 140, 157, तनाद में 10, क्रियाद में 61, चुराद में 46, तो ये चीजे भी आपको याद करना पड़ेगा एक नंबर से आपका पूछा गया था इसलिए ये वीडियो आपके लिए हमने महत्वपूर्ण समझा और आप इसको लिख लीजिएगा याद कर लीजिएगा तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा अपना पिचार हमें जरूर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्याद सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों फिर मिलते हैं अगले भाग में अपना ख्याल लखिए स्वीट ड्रीम के साथ मस्त रहिए बेस्त रहिए अपना ख्याल लखिएगा टेक केर जै हिंत जै भारत नमो नमा